नमस्कार, मैं आशीष सिंह MissionInstitute Prayagraj के ऑनलाइन चैनल से आप सभी साथियों का स्वागत करता हूं। साथ ही साथ उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और पढ़ाई लिखाई की बेहतरीन प्रक्रिया भी जारी होगी। दोस्तों आइए, आप लोगों का स्वागत है। आप देख रहे हैं कि UPSI, Uttar Pradesh police, UP SSSC और ssc के लिए भूगोल विषय में प्रैक्टिस सेट लगभग 97 नंबर चल रहा है और इसमें भारत की स्थिति और विस्तार ये समान रूप से टॉपिक है। ठीक है, तो आइए शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है, पूर्वी तटीय मैदान का एक अन्य नाम है। पूर्वी तटीय मैदान का एक अन्य नाम है दोस्तों, कोंकण तटीय मैदान है, मालाबार तटीय मैदान है, कोरोमंडल है या फिर गुजरात मैदान है। चार विकल्प आपके सामने दिए हुए हैं। पहले विकल्प के चारों, यहाँ पर ध्यान दीजिए, पहले क्वेश्चन के चारों विकल्पों को अगर यहाँ पर हम रखें तो आइए हम लोग समझेंगे। देखिए, अगर इधर की बात है तो ये हो गया पूर्वी और ये हो गया पश्चिम। ठीक है, अब क्वेश्चन तो पूर्वी के विषय में कह रहा है, तो कोंकण जो तटीय मैदान है, कोंकण तटीय मैदान यहाँ पर हो गया कोंकण, ये कहाँ पर हो गया दोस्तों? महाराष्ट्र और गोवा में हो गया। ठीक है, सेकेंड ऑप्शन में दिया है मालाबार तटीय मैदान, तो बी ऑप्शन पे यहां पर लिखेंगे मालाबार, ये कहां पर हो गया? केरल में हो गया। तीसरे नंबर पे कोरोमंडल तटीय मैदान लिखा हुआ है, तो ये यहां पर हो गया कोरोमंडल, कोरोमंडल। ठीक है, और एक और है गुजरात मैदान, तो गुजरात का जो तटीय मैदान है वो यहाँ पर हो गया। ठीक है, गुजरात। तो आप ही बताइए कि भारत यानी पूर्वी तटीय मैदान का एक अन्य नाम क्या है, तो इसका सही उत्तर क्या होगा? कोरोमंडल होगा दोस्तों, कोरोमंडल। इसलिए आप सभी लोग यहाँ पर सी विकल्प को सभी लोग सही करेंगे। क्वेश्चन नंबर पहला, विकल्प सी इसका सही उत्तर होगा। आइए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन ये है, भारत के भौगोलिक मानचित्र को कौन तैयार करता है? यानी भारत का जो भौगोलिक मानचित्र होता है उसको कौन तैयार करता है? पहला ऑप्शन है भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण, दूसरा है भारतीय भौगोलिक सर्वेक्षण और इसके बाद रक्षा मंत्रालय तथा भारतीय सर्वेक्षण इसमें दिया हुआ है। चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं, तो आप सभी लोग बताइए दोस्तों इसका सही जवाब क्या होगा। तो इसमें बी ऑप्शन को सभी लोग, बी विकल्प को सभी लोग सही करेंगे। क्वेश्चन नंबर दूसरा, विकल्प बी is right. अगला है, झारखंड किस गोलार्ध में स्थित है दोस्तों? सबसे पहली बात तो यह है कि झारखंड की अगर बातचीत करें तो झारखंड किस गोलार्ध में स्थित है? देखिए 0 डिग्री जो 23.5 डिग्री 23.5 डिग्री आप देख रहे हैं। पहली बात तो यह है कि ये लाइन यहाँ से गुजरती है, तो उत्तरी गोलार्ध में है दोस्तों, उत्तर में तो है ही है, है ना। भारत की झारखंड किस गोलार्ध में स्थित है? तो यहाँ से क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से होना चाहिए था कि झारखंड दोस्तों कर्क रेखा के किस ओर स्थित है, कर्क रेखा के किस ओर स्थित है? तो इसका सही जवाब दोस्तों क्या होता? तो यहाँ पर आप दक्षिण करते, क्या करते अगर इस तरह होता, झारखंड कर्क रेखा के किस ओर स्थित है, तो आप सभी लोग इसका सही जवाब देते दक्षिण में स्थित है, ठीक है ना। अब गोलार्ध की बातचीत करें तो यहाँ तो हम भारत की ही बातचीत कर सकते हैं कि भारत उत्तर पूर्वी गोलार्ध का देश है, ये चीज आपको समझना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौथा, निम्नलिखित में कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? ठीक है, कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? इसमें कोयली दिया हुआ है गुजरात, नागापट्टिनम दिया हुआ है आंध्र प्रदेश, नुमालीगढ़ दिया है असम और मनाली दिया है तमिलनाडु। दोस्तों इसमें बताइए कि कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। तो देखिए जो कोयली है ये गुजरात में स्थित है दोस्तों, यहाँ पर पेट्रोलियम शोधन का कार्य होता है। नागापट्टिनम दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं आंध्र प्रदेश में स्थित है, ये भी सही है। नुमालीगढ़ असम में स्थित है और जो मनाली है ना दोस्तों हिमाचल प्रदेश में स्थित है। कहाँ स्थित है? हिमाचल प्रदेश में स्थित है। इसलिए आप सभी लोग देखेंगे कि इसका जो सही जवाब होगा वो डी विकल्प होगा, अर्थात यही ऑप्शन है जो सही सुमेलित नहीं है। क्वेश्चन नंबर आप देखें चौथा, आप सभी लोग इसको सही करने का प्रयास करेंगे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा भारत में ज्वालामुखी द्वीप है? दोस्तों कौन सा भारत में ज्वालामुखी द्वीप है, इसको आप सभी लोगों को बताना है। लिटिल अंडमान है, ठीक है, लिटिल निकोबार है, ग्रेट निकोबार है या फिर बैरन द्वीप है। अगर हम अंडमान निकोबार द्वीप समूह के विषय में बातचीत करें तो अंडमान निकोबार देखिए लिखा हुआ है अंडमान एवं निकोबार, ठीक है। पहली बात तो यह है कि जो अंडमान निकोबार है ये बंगाल की खाड़ी में स्थित है। कहाँ स्थित है दोस्तों? बंगाल की खाड़ी में स्थित है। पहला जवाब तो ये होना चाहिए। अब इसके बाद देखिए इसमें द्वीपों की कितनी संख्या है, तो 572 कुल द्वीपों की संख्या है दोस्तों, ठीक है, 572 कुल द्वीपों की संख्या, इसको भी आप सभी लोगों को ध्यान देना है। तीसरे नंबर पर भारत का ये केंद्र शासित राज्य है, यूटीज है, जिसकी राजधानी पोर्ट ब्लेयर है, पोर्ट ब्लेयर है दोस्तों, इसको भी आप लोग को याद रखना है, ठीक है। अब इसके बाद अगले चरण में अगर आप देखें तो जो अंडमान और निकोबार है वो दोनों 10 डिग्री चैनल, 10 डिग्री उत्तर चैनल से अलग होते हैं, 10 डिग्री उत्तर चैनल से अलग होते हैं, ये भी आपको समझना है। इसके अलावा जो पोर्ट ब्लेयर है वो याद रखिए दक्षिण अंडमान द्वीप में स्थित है। कहां पर स्थित है? दक्षिण अंडमान द्वीप में स्थित है, ये भी आपको समझना है। अब इसमें दो ऐसे आइलैंड्स हैं, एक का नाम नारकोडम है, नारकोडम है दोस्तों, ये सुषुप्त अवस्था का ज्वालामुखी है। कैसा है दोस्तों? सुषुप्त अवस्था का ज्वालामुखी है। सुषुप्त अवस्था हमने लिख दिया। और दूसरी बात यह है कि इसमें जो बैरन द्वीप है, बैरन द्वीप है दोस्तों, वो जागृत ज्वालामुखी का उदाहरण है या सक्रिय ज्वालामुखी का उदाहरण है, सक्रिय ज्वालामुखी का उदाहरण है। ठीक है, तो यहां से जो जवाब होगा उसका सही जवाब क्या होगा? डी विकल्प। कौन सा भारत में ज्वालामुखी द्वीप है? तो इसमें आप देखेंगे बैरन द्वीप इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, डी ऑप्शन को सभी लोग सही करेंगे। अंडमान निकोबार द्वीप समूह की अगर कुछ जनजातियों की बात करें तो सेंटली आप सभी लोग याद रखेंगे। इसी प्रकार जारवा जनजाति है, ठीक है, सैम्पिन जनजाति है दोस्तों, सैम्पिन जनजाति है, अंडमानी है और निकोबारी है। इन सबको भी आप लोगों को याद करना है। तो क्वेश्चन नंबर 5वें से दोस्तों लगभग लगभग सभी चीजें मैंने आपको बता दिया है, इसको आप लोगों को अच्छे से तैयार करके चलना है। अगला क्वेश्चन ये रहा, भारतीय मुख्य भाग में कितने महासागर मिलते हैं? ध्यान दीजिए दोस्तों, भारतीय मुख्य भाग में कितने महासागर मिलते हैं? अगर हम ये भारत का मानचित्र यहाँ पर प्रिपेयर करें, ये भारत का मानचित्र दोस्तों अगर हम यहाँ से प्रिपेयर करें तो आप सभी लोग बताइए कि आखिर भारत का जो मुख्य भाग है, मुख्य भाग में का मतलब यह है कि केप कैमरिन हो गया, केप कैमरिन, ठीक है। यहां पर आप बताइए कि कितने महासागर मिलते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, अगर मुख्य भाग में कितने महासागर मिलते हैं दोस्तों, तो महासागर तो एक ही होगा, क्यों दोस्तों? हिंद महासागर, हिंद महासागर होगा दोस्तों। अब मान लीजिए कि प्रश्न अगर आ जाए कि हिंद महासागर के कितने भाग यहां पर मिलते हैं, तो फिर जब तब जाके आप देखेंगे इधर की तरफ बंगाल की खाड़ी है, बंगाल की खाड़ी है दोस्तों, और इधर की तरफ क्या है? अरब सागर है। तो यहां पर देखिए हिंद महासागर कितनी शाखाएं मिलती है, तब तो चलो दो हो जाएगा, लेकिन क्वेश्चन है कितने महासागर मिलते हैं। तो यहां पर आपको बताना है दोस्तों, एक महासागर, एक ही महासागर है। विकल्प बी को सभी लोग सही करेंगे। हिंद महासागर के बीचों बीच में भारत की केंद्रीय अवस्थिति है या मध्य में अवस्थिति है, इसीलिए दोस्तों हिंद महासागर का सर्वे सर्वा के रूप में भारत को देखा जाता है। यह सामरिक रूप से, व्यापारिक दृष्टिकोण से, इसके अलावा आप देखेंगे दोस्तों परिवहन के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक, भारत जैसे देश को दोस्तों घेरने के लिए आप सभी लोग जानते हैं कि चीन के द्वारा बांग्लादेश में पायरा बंदरगाह का निर्माण कराया गया। ठीक है, श्रीलंका में दोस्तों हम्बनटोटा बंदरगाह का निर्माण कराया गया, हम्बनटोटा। ठीक है, और पाकिस्तान में ग्वादर बंदरगाह का निर्माण कराया। तो ये भारत को घेरने के लिए चीन कहीं ना कहीं इस प्रकार से भारत के पड़ोसी देशों में जाकर के बंदरगाह निर्मित किए हैं और अपने नौसैनिक अड्डों को यहाँ पर सुव्यवस्थित करने का प्रयास कर रहा। इसलिए दोस्तों भारत ने क्या किया कि चीन को घेरने के लिए एक क्वाड दोस्तों कहीं ना कहीं फोरम तैयार करवाया और दूसरा है I2U2 दोस्तों तय करवाया। इसमें देखिए I2U2 में इजराइल और इंडिया, इसके अलावा UAE तथा USA शामिल हैं और क्वाड में ऑस्ट्रेलिया हो गया, भारत हो गया दोस्तों, अमेरिका हो गया, ये तमाम देश शामिल हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर छठवां विकल्प बी को सभी लोग सही करेंगे। सातवां प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा एक भारत का प्रवाल द्वीप समूह है? ठीक है, भारत का कौन सा एक प्रवाल द्वीप समूह है आप सभी लोगों को बताना है। अंडमान है, निकोबार है, मिनिकाय है और लक्षद्वीप है। चार विकल्प आपके सामने दिए हुए हैं, सभी लोग बताइए। तो देखिए प्रवाल द्वीप के विषय में पहले आपको समझना है। प्रवाल द्वीप यहाँ पर लिखा हुआ, ठीक है, ठीक। प्रवाल होते क्या है? प्रवाल दोस्तों महासागर में पाए जाने वाला सेलिनट्रेटा संघ का जीव है। क्वेश्चन आ सकता है कि प्रवाल क्या है, तो आपको बताना है कि प्रवाल महासागरों में पाए जाने वाला सेलिनट्रेटा संघ का जीव है। ठीक है, दूसरी बात यह है कि ये दोस्तों उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में, उष्णकटिबंधीय महासागरीय क्षेत्र में पाया जाता है, महासागरीय क्षेत्र में पाया जाता है। और इसके प्रजनन के लिए या फिर इसके विकास के लिए दोस्तों 20 डिग्री सेल्सियस से लेकर 22 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान की आवश्यकता पड़ती है, ये भी आपको समझना है। पहला पॉइंट है सेलेंट्रेटा संघ का जीव है। दूसरा है उष्णकटिबंधीय महासागरीय क्षेत्र में पाया जाता है और दोस्तों 20 से 22 डिग्री सेंटीग्रेड का तापमान आवश्यक है। इसके अलावा भी अगर आप देखें तो जो प्रवाल होते हैं, अगर महासागर में हरे भरे प्रवाल दिखते हैं, हरे भरे प्रवाल दिखते हैं दोस्तों, तो हरे भरे जो प्रवाल होते हैं ये समुद्र की शुद्धता के प्रतीक माने जाते हैं, समुद्री स्वच्छता या सफाई के प्रतीक माने जाते हैं। क्या माने जाते हैं दोस्तों? प्रतीक माने जाते हैं। समूह में पाए जाने के कारण इन्हें महासागरी वर्षा वन भी कहा जाता है। महासागरी वर्षा वन के नाम से भी इनको हम लोग जानते हैं। ठीक है, अब जब ये जो प्रवाल होते हैं, जब इनकी मौत होती है, ठीक है, तो इनका जो कंकाल होता है वही जम जाता है। ठीक है, तो उसी को हम क्या कहते हैं दोस्तों? प्रवाल भित्ति कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रवाल भित्ति कहते हैं।
अब प्रवाल भित्ति दोस्तों, एक तो आप सभी लोग जानते हैं अवरोधक होती है, अवरोधक होती है दोस्तों। इस प्रकार की दुनिया की सबसे बड़ी प्रवाल अवरोधक भित्ति ऑस्ट्रेलिया में है, ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी क्षेत्र में प्रशांत महासागर पर स्थित है। अब यहाँ पर देखना है कि जो प्रवाल होते हैं वो द्वीपों के, मान लीजिए कोई इस प्रकार से आइलैंड है तो आइलैंड के चारों तरफ ये जो है इस प्रकार से घेरा बना लेते हैं। इस प्रकार के हम द्वीप को एटॉल द्वीप कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? एटॉल द्वीप कहते हैं, ठीक है। अब भारत के संदर्भ में है, अंडमान भी दिया है, निकोबार दिया है, मिनिकाय दिया, लक्षद्वीप दिया है दोस्तों। तो भारत का कौन सा प्रवाल द्वीप समूह है? तो दोस्तों यहाँ पर आपको लक्षद्वीप को सभी लोग सही करेंगे। लक्षद्वीप दोस्तों यहाँ पर डी विकल्प को सभी लोग सही करेंगे, ठीक है। प्रवाल जब हरे भरे से सफेद हो जाते, याद रखिए जो हरा भरा है अगर ये श्वेत कलर का हो जाए, सफेद रंग का हो जाए, इसका मतलब इसे कहते हैं प्रवाल का रोग। क्या कहते हैं? प्रवाल का रोग कहते हैं। और इसी क्रिया को हम प्रवाल विरंजक कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रवाल विरंजक कहते हैं दोस्तों। प्रवाल विरंजक या कोरल ब्लीचिंग के नाम से हम लोग जानते हैं। तो क्वेश्चन नंबर आप देख रहे हैं 7वां आपके सामने है और इसका जो विकल्प होगा वो डी ऑप्शन सही होगा। आइए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के राज्यों का निम्नलिखित में कौन सा एक युग्म सबसे पूर्वी और सबसे पश्चिमी राज्य को इंगित करता है? ठीक है, सबसे पूर्वी और सबसे पश्चिमी राज्य के विषय में पूछ रहा है। तो यहाँ पर भी आप देखें डायग्राम के माध्यम से समझ सकते हैं। डायग्राम के माध्यम समझने का प्रयास करिए कि इसका सही उत्तर क्या हो सकता है। हालांकि एक बार याद कर लोगे तो चलो उस हिसाब से भी याद रहेगा, लेकिन यहाँ पर हम <coughs> अलग तरीके से आपको बताना चाहते हैं। हम आपको ये बताना चाहते हैं कि अगर भारत का देशांतरी विस्तार देखें तो 68 डिग्री 7 मिनट ईस्ट से लेकर 97 डिग्री, याद रखें कितना, 97 डिग्री 25 मिनट ईस्ट तक है। और ये जो 68 डिग्री 7 मिनट है ना दोस्तों, ये गुजरात, यहाँ पर कौन सा है, गुजरात से होकर गुजरता है। और 97 डिग्री 25 मिनट है वो अरुणाचल प्रदेश से होकर गुजरता, ठीक है। अब अगर इसको हम पूर्वी यहाँ पे लिख दें और यहाँ पर पश्चिमी लिख दें तो क्वेश्चन तो यही कह रहा है भारत के राज्यों का निम्नलिखित में कौन सा एक युग्म है जो सबसे पूर्वी और सबसे पश्चिमी है दोस्तों। तो क्या ऐसा युग्म है जहां पर अरुणाचल प्रदेश और गुजरात लिखे हो? आइए देखते हैं। असम और राजस्थान लिखा हुआ है, ये तो गलत हो गया दोस्तों। अरुणाचल प्रदेश और राजस्थान लिखा है, यहाँ पर तो गुजरात होना चाहिए, ये भी ऑप्शन गलत हो गया। असम और गुजरात दिया हुआ है, ये भी ऑप्शन है क्योंकि अरुणाचल प्रदेश होना चाहिए, तो अरुणाचल प्रदेश और गुजरात ही इसका सही उत्तर है। सभी लोग ध्यान दीजिए क्वेश्चन नंबर 8वें का डी विकल्प सभी लोग सही करेंगे। क्यों सही करेंगे? क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि 68 डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा गुजरात से होकर गुजरती है और 97 डिग्री 25 मिनट पूर्वी देशांतर रेखा अरुणाचल प्रदेश राज्य से होकर गुजरती है। और पूर्वी और पश्चिम के विषय में बातचीत कर रहा है तो अरुणाचल प्रदेश तथा गुजरात इसमें सही जवाब होगा।
आइए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। भारत के पश्चिमी तट का उत्तरी भाग जाना जाता है, यानी भारत का जो पश्चिमी तट है उसका उत्तरी भाग किस नाम से जाना जाता है। आइए पहले चारों ऑप्शंस को यहाँ पर हम लोग रखते हैं, तभी जाके पता चल पाएगा। ठीक है, अगर हम अपने से भी थोड़ा सा पहले प्रयास करें, जो गुजरात वाला भाग है उसे काठियावाड़ तट कहते हैं, काठियावाड़ तट के नाम से दोस्तों जानेंगे। एक तो ये हो गया। अच्छा, दूसरा क्या हुआ, कोंकण तट हो गया दोस्तों, कोंकण तट हो गया महाराष्ट्र और गोवा वाला। तीसरा हो गया कनारा तट, कनारा तट हो गया। चौथा क्या हो गया, मालाबार तट हो गया, केरल। ठीक है, कनारा कर्नाटक, मालाबार केरल, कोंकण गुजरात, कोंकण दोस्तों महाराष्ट्र और गोवा हो गया, और काठियावाड़ हो गया गुजरात में। ठीक है, अब यहीं से तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि पश्चिमी तट का उत्तरी भाग होगा, तो पश्चिमी तट का उत्तरी भाग तो काठियावाड़ है। अगर ये उत्तर दिया है तो यही होगा, अगर उत्तर नहीं दिया है तो इसके बाद फिर दोस्तों कोंकण को आप रखेंगे। ऑप्शन को आइए देखते हैं, कर्नाटक तट दिखा हुआ है तो कर्नाटक <coughs> तट को ही कनारा तट कहते हैं। मालाबार तट दोस्तों दिया है तो ये तो दक्षिण में हो गया। कोंकण दिया है तो कोंकण आपका ये हो गया। और कोरोमंडल दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं कि जो तमिलनाडु है उसके तट को कहते हैं। तो सही जवाब क्या हुआ यहाँ से, सही जवाब ये हुआ सी विकल्प, क्योंकि काठियावाड़ तट नहीं दिया हुआ है। तो जब काठियावाड़ तट नहीं दिया हुआ है तो विकल्प क्या होगा, विकल्प होगा कोंकण तट। ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन था दोस्तों, उम्मीद है कि आप सभी लोगों को बहुत अच्छे तरीके से चीजें समझ में आ रही होंगी। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि संस्था में यूपीएसआई और UPP की क्लासेस चल रही हैं, नए बैचेस दोस्तों लॉन्च हुए हैं और आप सभी जितने भी साथी हैं आप सभी लोग आ सकते हैं MissionInstitute पर। और मैं आपको बता दूं इसके अलावा ssc GD की निःशुल्क क्लासेस चल रही हैं दोस्तों, उसमें भी जो भी वक्त बचा है अगर आपको लगता है कि उससे कुछ फायदा हो सकता है तो आप जरूर यहाँ पे विजिट करें। ठीक है, और ऑनलाइन तरीके से दोस्तों चाहे करंट अफेयर की क्लास हो, हिंदी की क्लास हो, ज्योग्राफी की क्लास हो, या फिर आप देखेंगे दोस्तों आपका क्या कहते हैं हिस्ट्री की क्लास हो, लगभग लगभग सभी क्लासेस यहाँ से मिल रही हैं। इसका भी आप सभी लोग फायदा उठा सकते हैं। ठीक, इसके साथ साथ दोस्तों ज्यादा से ज्यादा दोस्तों लोग सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ जो नए साथी हैं सब्सक्राइब करेंगे दोस्तों तो आपको डे बाय डे आपको वीडियो मिलती रहेंगी। और कहीं ना कहीं जो हम आपको पढ़ाते हैं अगर आप सभी लोग उससे सहमत हैं, चीजें आपको व्यवस्थित तरीके से मिल रही हैं, तो जरूर एक बार लाइक करने का प्रयास करें, शेयर भी करें, जिससे ज्यादा से ज्यादा लोगों को तक ये वीडियो पहुंच सके। ठीक है, तो भारत के पश्चिमी तट का जो उत्तरी भाग जाना जाता है दोस्तों उसे हम क्या कहेंगे, तो पश्चिमी तट वाले को हम कोंकण तट के नाम से जानेंगे। ये इस तब स्थिति में है दोस्तों जब काठियावाड़ तट नहीं ऑप्शन में दिया हुआ। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन से कथन सही हैं? थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, निम्नलिखित में कौन से कथन सही हैं। इसमें लिखा है असम की सीमा बांग्लादेश तथा भूटान से मिली हुई है। ठीक है, अगर दोस्तों हम थोड़ा सा भारत का मानचित्र कुछ इस प्रकार से यहां से खींचे, ठीक है, इस प्रकार से, तो यहां से देखिए इतनी बातों से पूरे मामला क्लियर हो जाएगा। अब कह रहा है कि जो असम है दोस्तों, असम तो दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं कि ये पूरा का पूरा राज्य है असम, ठीक है, असम हो गया। अब असम की जो सीमा है इधर कह रहा है भूटान से लगती है, भूटान से लगती है, ये बात तो दोस्तों बिल्कुल नकारा नहीं जा सकता है, असम की सीमा भूटान से लगती है, ये बात सही है। दूसरा है बांग्लादेश से लगती है दोस्तों, तो यस बांग्लादेश के साथ भी इधर लगती है, ये इधर आप देखेंगे तो बांग्लादेश हो गया, ठीक है। तो दोस्तों थोड़ा सा पहले हम समझते हैं <coughs> भूटान और बांग्लादेश के विषय में। जो भूटान है उसके साथ भारत के चार राज्य सीमा बनाते हैं, और जब चार राज्य सीमा बनाते हैं तो सबसे पहले हम सिक्किम को रख लें, क्या हो गया सिक्किम। सिक्किम के बाद दोस्तों पश्चिम बंगाल को यहाँ पर हम रख लें, असम हो गया, और इसके बाद अरुणाचल प्रदेश हो गया। तो ये चार राज्य हो गए दोस्तों। लगभग लगभग आप जानते हैं दोस्तों 699 किलोमीटर लंबी सीमा है, ठीक है। अब इसके बाद आते हैं थोड़ा बांग्लादेश के विषय में। बांग्लादेश के विषय में थोड़ा ध्यान दीजिए। बांग्लादेश, सबसे पहली बात तो यह है कि इसके साथ भारत के पांच राज्य सीमा बनाते हैं। आइए इन पांचों राज्यों को देखते हैं। पहली बात तो यह हो गया दोस्तों मिजोरम, मिजोरम हो गया। इसके बाद त्रिपुरा हो गया। त्रिपुरा भारत का ऐसा राज्य है जो बांग्लादेश से तीन ओर से घिरा हुआ है, ठीक। असम को रखिए, मेघालय को रखिए और पश्चिम बंगाल को रखिए, ठीक है। पांच राज्य हो गए। लगभग इसकी सीमा है दोस्तों 4096 किलोमीटर लंबी। भारत के साथ लगने वाली ये सबसे लंबी सीमा है बांग्लादेश की। तो पहले अगर ऑप्शन की बातचीत करें कि असम बांग्लादेश और भूटान के साथ है, तो दोस्तों असम देखिए भूटान वाले में भी है और किसमें है, बांग्लादेश वाले में भी है, ठीक है ना। इसमें भी देखिए असम शामिल है। चलिए पहला ऑप्शन तो सही हुआ। दूसरा इसमें लिखा है पश्चिम बंगाल की सीमा भूटान और नेपाल से लगती है। तो आइए दोस्तों समझते हैं थोड़ा सा कि जो पश्चिम बंगाल है, पश्चिम बंगाल की सीमा किससे, भूटान से भी लगती है और इसके बाद नेपाल से भी लगती है। यस, ये भी सही है, ये भी सही है दोस्तों। नेपाल, जो नेपाल है इसके विषय में थोड़ा सा समझें। नेपाल दोस्तों लगभग भारत के साथ 1850 किलोमीटर लंबी सीमा बनाता है। अब भारत के पांच राज्य हैं, भारत के पांच राज्य हैं। अगर हम सबसे पहले बातचीत करें तो दोस्तों आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, उत्तराखंड हो गया, इसके बाद बिहार हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया, सिक्किम हो गया दोस्तों, है ना। ध्यान दीजिए कौन कौन से, उत्तर प्रदेश हो गया, उत्तराखंड हो गया, बिहार हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया और सिक्किम हो गया। तो ये 5 राज्य सीमा बनाते हैं। अब इसके बाद देखिए एक चीज और दिया हुआ है कि भूटान से सीमा भी बनाता कौन, पश्चिम बंगाल की जो सीमा है भूटान और नेपाल से भी लगती है। तो देखिए भूटान के लिए पश्चिम बंगाल यहाँ पर लिखा हुआ है, तो दूसरा विकल्प भी सही हो गया। तीसरा इसमें है मिजोरम की सीमा बांग्लादेश तथा म्यांमार से लगती है। दोस्तों मिजोरम की सीमा बांग्लादेश तथा म्यांमार से लगती है, समझिए ध्यान से। ये यहाँ पर मिजोरम है, मिजोरम के उत्तर में मणिपुर, नागालैंड और इसके बाद आप देखेंगे दोस्तों अरुणाचल प्रदेश है। मिजोरम की जो सीमा है वो म्यांमार से लगती है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और दूसरा इधर अगर आप देखेंगे तो मिजोरम बांग्लादेश के साथ भी सीमा बनाता है। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा हुआ है मिजोरम, ये देखिए लिखा हुआ है मिजोरम। तो कुल मिला के अगर आप देखें, यहाँ से निष्कर्ष निकालें, यहाँ से निष्कर्ष निकालें दोस्तों तो 1 2 3 तीनों सही हैं। अब पहले विकल्प में दिया 1 2 3, दूसरे में 1 2 दिया है, 2 3 दिया, 1 3 दिया है। तो जब दोस्तों तीनों सही है तो आप सभी लोग यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 10वें के ए विकल्प को ही सभी लोग सही करेंगे। ठीक है, थोड़ा बड़ा प्रश्न था, थोड़ा सा कहीं ना कहीं तार्किक प्रश्न था, इसलिए हमने आपको थोड़ा सा वक्त लेकर इसको समझाने का प्रयास किया है। उम्मीद है कि आप सभी लोग बहुत अच्छे से इसको समझ गए होंगे। ठीक, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा मिलान सही नहीं है। ध्यान दीजिए, निम्नलिखित में कौन सा मिलान सही नहीं है। इसमें दार्जिलिंग दिया हुआ है दोस्तों, दार्जिलिंग के सामने पश्चिम बंगाल लिखा है। माउंट आबू दिया हुआ है राजस्थान दोस्तों, कोडाईकनाल दिया हुआ है तमिलनाडु, और शिमला दिया है उत्तर प्रदेश। आप सभी लोग बताइए कि आखिर इसमें कौन सा विकल्प है जो सही सुमेलित नहीं है, वो गलत है। ठीक है, तो देखिए आप सभी लोग जानते हैं कि जो दार्जिलिंग क्षेत्र है पश्चिम बंगाल का ही दार्जिलिंग क्षेत्र है दोस्तों। ये चाय के उत्पादन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। माउंट आबू दोस्तों राजस्थान में स्थित है, याद रखें माउंट आबू में ही गुरु शिखर है, गुरु शिखर का नाम सुने होंगे, ठीक है, अरावली पर्वत की चोटी का नाम है। कोडाईकनाल दोस्तों तमिलनाडु में है, आप सभी लोग जानते हैं। अब इसके बाद देखिए शिमला जो बसता है, तो शिमला तो दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं हिमाचल प्रदेश की राजधानी है। हिमाचल प्रदेश की राजधानी, उत्तर प्रदेश से इसका कोई लेना देना नहीं है। ठीक है, तो इसलिए डी विकल्प को सभी लोग सही करेंगे, क्योंकि डी विकल्प में शिमला के सामने उत्तर प्रदेश लिखा है और यही ऑप्शन क्या है, गलत। आइए अगला प्रश्न आपके सामने ये है, मन्नार की खाड़ी किसके तट के साथ अवस्थित है? दोस्तों मन्नार की खाड़ी के विषय में बातचीत हो रही है। अगर मान लीजिए थोड़ी देर के लिए कि ये पूरा का पूरा जो राज्य है इसका नाम तमिलनाडु, क्या है दोस्तों, तमिलनाडु है। तो तमिलनाडु का जो तटीय क्षेत्र है, तटीय क्षेत्र है उसी को हम कहते हैं मन्नार की खाड़ी। क्या कहते हैं दोस्तों? मन्नार की खाड़ी कहते हैं। तो जो तमिलनाडु है दोस्तों, इसका सही जवाब यही होना चाहिए। मन्नार की खाड़ी बायोस्फीयर रिजर्व भी घोषित किया गया दोस्तों। आप सभी लोग जानते हैं कि हमारे देश में जो बायोस्फीयर रिजर्व है इनकी कुल संख्या 18 है और उसमें से मन्नार की खाड़ी बायोस्फीयर रिजर्व भी है, ठीक है। तो तमिलनाडु से संबंधित है। केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश जो दिए हुए ये गलत हैं, तमिलनाडु इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न ये रहा, थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन फिर से आ गया। निम्नलिखित भारतीय राज्यों पर विचार कीजिए, ठीक है। पहले में छत्तीसगढ़ दिया है, दूसरे में तेलंगाना दिया है, आंध्र प्रदेश दिया है, उत्तराखंड दिया और तमिलनाडु दिया है दोस्तों। अब इसमें लिखा हुआ है कि उपयुक्त राज्यों में कौन क्रमशः बृहत्तम और लघुत्तम है, ठीक है। तो अब इसमें ध्यान दीजिएगा, सबसे छोटे को तो सबसे पहले पहचान ही लीजिए। अब इसमें देखिए छत्तीसगढ़, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, उत्तराखंड, तमिलनाडु ये दिए हुए, तो सबसे छोटा तो दोस्तों इसमें उत्तराखंड ही होगा। कौन सा होगा? सबसे छोटा क्षेत्रफल में उत्तराखंड ही होगा। तो दोस्तों चौथा ऑप्शन जिसके जिसके साथ है उसको आप रखिए, अब बाकी सबको पहले हटा दीजिए यहाँ से, ठीक है। अब कौन बच रहा है? तीसरा, अर्थात इसमें देखिए तीसरा आंध्र प्रदेश दिया है और पहला और चौथा दिया है, तो पहला और चौथा इसमें दिया है दोस्तों। तो यहाँ पर आपको समझना है दोस्तों कि सही जो जवाब होगा तीसरा और चौथा ही होगा, ठीक है। तीसरा और चौथा होगा। लगभग 165 यानी 1,65,000 दोस्तों किलोमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल है हमारे आंध्र प्रदेश का। आंध्र प्रदेश का जब विभाजन नहीं हुआ था तो आप सभी लोग जानते हैं कि आंध्र प्रदेश भी एक बड़े राज्यों में शामिल था। जिस प्रकार से आज इस समय राजस्थान सबसे पहले नंबर पर है, फिर मध्य प्रदेश है, महाराष्ट्र है दोस्तों, इसी प्रकार आंध्र प्रदेश का नंबर रहता था, तब जाके उत्तर प्रदेश का नंबर आता था। तो यहाँ पर आपको देखना है कि ए विकल्प ही इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, <coughs> कोरोमंडल समुद्री तट किस राज्य में अवस्थित है? कोरोमंडल की देखिए दोस्तों बातचीत हो रही है, थोड़ा सा इसको ध्यान देना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है क्योंकि हमारे देश में जो पश्चिमी तटीय मैदान है और पूर्वी तटीय मैदान है, यहाँ से संबंधित प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा आप लोगों को ध्यान रखना है कि गलत ना होने पाए। देखिए सबसे पहली बात, अगर हम पश्चिमी तटीय मैदान की बातचीत करें तो सबसे पहला देखिए दोस्तों नंबर आता है काठियावाड़ तट का। काठियावाड़ तट, अब ये जो काठियावाड़ तट है ये गुजरात में स्थित है। दूसरा कौन सा है? कोंकण तट लिखा हुआ है दोस्तों, कोंकण तट यहाँ पर लिखा हुआ है। तो कोंकण तट कहाँ से हो गया? ये महाराष्ट्र और गोवा से हो गया। तीसरे नंबर पर कन्नड़ तट कहिए या फिर इसी को कनारा तट कहिए, ये किससे हो गया? कर्नाटक से हो गया। बाकी बचा कौन सा? मालाबार तट। तो मालाबार तट दोस्तों ये सब अरब सागर के किनारे तटीय मैदान है, ठीक है। काठियावाड़, कोंकण तट, कन्नड़ और मालाबार तट दोस्तों ये अरब सागर के किनारे पश्चिमी तटीय मैदान के नाम से जाने जाते हैं। अब इसमें कोरोमंडल देखिए कहा गया है, तो कोरोमंडल तो दोस्तों यहाँ पर कहीं नहीं आया हुआ है।
है ना। जब कहीं नहीं आया हुआ है, अब इसमें केरल, महाराष्ट्र, तमिलनाडु और गुजरात दिया हुआ है, तो केरल में तो है नहीं, और ना ही दोस्तों महाराष्ट्र में है, ना ही गुजरात में है, क्योंकि अगर केरल की बातचीत करें तो वहां तो मालाबार है, महाराष्ट्र की बातचीत करें तो कोंकण हो गया, गुजरात की बातचीत करें तो काठियावाड़ तट हो गया। तो कोरोमंडल जो समुद्री तट है दोस्तों, उसका संबंध कहां से है? तमिलनाडु से है। आप लोगों को याद रखना है। पूर्वी तटीय मैदान के अंतर्गत उत्तरी, याद रखिए, उत्कल तट आता है, उत्तरी सरकार तट आता है, रायलसीमा तट आता है और इसके बाद कोरोमंडल तट आता है। तो कोरोमंडल तट का जो संबंध है वो तमिलनाडु राज्य से है। तो सी विकल्प को सभी लोग यहाँ पर सही करेंगे। अगला सवाल है, संरचनात्मक रूप से मेघालय क्षेत्र किसका भाग है? देखिए मेघालय का जो पठार है वो किसका भाग है, तो आप सभी लोग ध्यान दीजिए, शिवालिक पर्वतमाला का। पहली बात तो मैं आपको बता दूं कि मेघालय का जो प्लेटू ऑफ मेघालय है, it is not necessary part of the Himalaya, ये हिमालय का भाग ही नहीं है, इस बात को आपको याद रखना है। तो जहां जहां हिमालय लिखा हो दोस्तों उसको पहले आप हटा दीजिए। हिमालय यहाँ से हो गया, यहाँ से दोस्तों दो भाग हट गए। अब ये क्या अरावली पर्वतमाला का भाग है? नहीं दोस्तों, अरावली पर्वतमाला तो राजस्थान, गुजरात, हरियाणा तथा दिल्ली तक फैला हुआ है। ठीक है, तो इसका जो सही जवाब होगा वो दक्कन प्लेटू का होगा, that is the part of Deccan plateau. ठीक है, इस बात को आप सभी लोग याद रखिए। तो बी विकल्प इसका राइट आंसर होगा। अगला है, मरुस्थल, उर्वर मैदान और मध्यम रूप से वनाच्छादित पर्वत भारत के निम्नलिखित किस क्षेत्र की विशेषता है? ठीक है, क्या अरब सागर के साथ साथ दक्षिण पश्चिम सीमा, यानी अगर हम कहें तो दोस्तों ये इस प्रकार से अरब सागर हो गया, अरब सागर के साथ साथ दोस्तों दक्षिण पश्चिम सीमा ये हो गया, कोरोमंडल तट दोस्तों यहाँ पर दिया है, तो कोरोमंडल तट दोस्तों यहाँ पर आपको रख लेना है पहले। उत्तर पूर्वी सीमांत क्षेत्र, उत्तर पूर्वी सीमांत क्षेत्र दोस्तों, तो यहाँ पर आप देखिए नॉर्थ ईस्ट रीजनल जो है आपका रीजन है, और इसके बाद उत्तर पश्चिम भारत, उत्तर पश्चिम भारत अर्थात ये नॉर्थ हो गया और ये पश्चिम हो गया। अब देखिए इसमें ध्यान दीजिएगा, मरुस्थल, मरुस्थल भी होना चाहिए दोस्तों, इसके बाद उर्वर मैदान भी होना चाहिए और मध्यम रूप से वनाच्छादित पर्वत भाग के निम्नलिखित क्षेत्र में। तो देखिए इसमें आप लोगों को ध्यान देना है कि इसमें जो कोरोमंडल दिया है तो कोरोमंडल तो नहीं सही होगा, इसलिए नहीं सही होगा क्योंकि यहाँ पर तो चलो मैदान तो है, ठीक है, लेकिन आप सभी लोग जानते हैं कि यहाँ पर मरुस्थल की कमी है, मरुस्थल नहीं है, तो मरुस्थल भी शामिल करना तो ये तो होगा नहीं। इसी प्रकार दोस्तों उत्तर पूर्वी जो सीमांत क्षेत्र है, इधर आप पहाड़ी देख सकते हैं, असम का मैदान देख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आप डेजर्ट वगैरह को नहीं देख पाएंगे। दो ऑप्शन तो यहाँ से बिल्कुल चले गए। अब तीसरा बच रहा है दोस्तों अरब सागर और इसके बाद दक्षिण पश्चिम कह रहा, तो जो दक्षिण पश्चिम अरब सागर वाला क्षेत्र है ये तो हमारे देश में डेंस फॉरेस्ट का क्षेत्र है, पश्चिमी घाट घने जंगलों के लिए जाना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सही जो जवाब मिलेगा वो कौन सा होगा दोस्तों, इसका जो सही जवाब होगा इसमें आप ध्यान दीजिएगा उत्तर पश्चिम भारत, जिसमें आपको मरुस्थल भी दिखेगा, जिसमें आपको पूर्वी राजस्थान का मैदान भी दिखेगा, जिसमें आपको गंगा का मैदान दिखेगा, जिसमें आपको पंजाब और कश्मीर का द्वाब मैदान दिखेगा। इसके साथ साथ दोस्तों पहाड़ भी हैं, तो जो पहाड़ है दोस्तों कहीं ना कहीं वो थोड़ा थोड़ा वनाच्छादित भी है, इसलिए इसका जो सही बेहतर उत्तर होगा वो डी विकल्प होगा। आइए अगले क्वेश्चन को चलते हैं। अगला क्वेश्चन ये है, भारत किस गोलार्ध में स्थित है दोस्तों? अगर हम पृथ्वी का एक डायग्राम यहाँ पर स्केच करें, ध्यान देखिए दोस्तों किसका, अपने ग्लोब का। देखिए ग्लोब क्या होता है, model of earth that is called globe. तो अगर पृथ्वी में यहाँ पर देखें तो ये 0 डिग्री है, 0 डिग्री को ही भूमध्य रेखा कहते हैं, इसलिए कहते हैं क्योंकि ये दो बराबर भागों में, दो बराबर गोलार्धों में पृथ्वी को बांटता है, ठीक है, इसलिए भूमध्य रेखा कहते हैं। इसके साथ साथ इसे विषुवत रेखा इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ डे और नाइट की जो अवधि होती है, शेड्यूल होता है, वो बिल्कुल समान होता है, ठीक है, तो इसलिए ये चीज हो गया। भारत की अगर स्थिति को देखा जाए तो भारत उत्तरी गोलार्ध का देश है, क्योंकि भारत की जो शुरुआत होती है मुख्य भूमि की वो 8 डिग्री 4 मिनट नॉर्थ से होती है, ठीक है। अब दूसरी बात यह है कहाँ तक है, तो 37 डिग्री तक है, तो 8 डिग्री 4 मिनट नॉर्थ से, तो इसका मतलब नॉर्थ गोलार्ध में, नॉर्थ हेमिस्फीयर में तो है ही है। लेकिन दूसरा अगर यहाँ से तय करें 0 डिग्री देशांतर, तो भारत का जो देशांतरी विस्तार है वो 68 डिग्री 7 मिनट ईस्ट से स्टार्ट है, यानी पूर्वी गोलार्ध से स्टार्ट है, इसलिए भारत उत्तर पूर्वी गोलार्ध का देश है। उत्तर पूर्वी ऑप्शन में दिया है, दक्षिण पूर्वी दिया है, उत्तर पश्चिमी दिया है और उत्तर दक्षिणी दिया है। तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा उत्तर पूर्वी गोलार्ध में स्थित देश। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में वह राज्य क्षेत्र कौन सा है जिसकी सीमा मिजोरम से नहीं लगी हुई है? दोस्तों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। उससे पहले एक महत्वपूर्ण सूचना ये है कि संस्था में यूपीएसआई, यूपी police के लिए तथा ssc के लिए दोस्तों बैचेस कंटिन्यू हैं, चल रहे हैं, फ्रेश बैचेस हैं। आप सभी लोग MissionInstitute पर आकर के दोस्तों उसको डेमो क्लास भी ले सकते हैं, देख भी सकते हैं पढ़कर। और इसके अलावा दोस्तों ssc जीडी की भी तैयारी करवाई जा रही है जो पूर्ण रूप से निःशुल्क है। और जो भी वक्त बचा हुआ है उस वक्त पे आकर के अगर आपको कुछ फायदा मिल सकता है दोस्तों, हमारी तो यही कोशिश है। तो आप सभी लोग जरूर एक बार विजिट करें संस्था में और अपने तैयारी के अनुसार दोस्तों जो बैचेज हैं वो रन कर रहे हैं उसमें आप एडमिशन लेके पढ़ सकते हैं, ठीक है। और इसके साथ साथ आप ऑनलाइन तरीके से भी देख सकते हैं किस प्रकार से प्रश्नों को बस उतनी ही व्याख्या की जाती है जितना आपके लिए आवश्यक है दोस्तों। हालांकि इसमें व्याख्यात्मक अगर किया जाए तो बहुत ज्यादा होता है, लेकिन कहीं ना कहीं जो ssc जीडी लगा हुआ है सामने, उस exam को देखते हुए कहीं ना कहीं यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि जिस प्रकार के क्वेश्चन यहाँ पर आएंगे वो क्वेश्चन तो है ही हैं, लेकिन यूपीएसआई हो गया, ssc, पहले तो ssc के लिए है, यूपी SSSC है, और यूपीएसआई तथा UPP, इन सब के लिए भी ये बहुत ही उपयोगी है। तो दोस्तों ज्यादा से ज्यादा दोस्तों आप सभी लोग चैनल का ट्रैफिक बढ़ाइए, सामान्य रूप से उसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ें और जुड़ने के साथ साथ वीडियो को शेयर भी करिए दोस्तों, लाइक भी करिए, ये सामान्य रूप से हम आपसे कहना चाह रहे हैं, ठीक है। तो निम्नलिखित में कौन सा राज्य है जिसकी सीमा मिजोरम से नहीं लगी हुई है दोस्तों? ठीक है, इन चारों राज्यों को अगर हम लोग यहाँ पर रख लें, डायग्राम में यहाँ पर अगर हम रख लें सुव्यवस्थित तरीके से, तो हम लोग बहुत अच्छे से इसको क्लियर कर पाएंगे। नागालैंड देखिए दोस्तों दिखा हुआ, तो नागालैंड को यहाँ पर रख लीजिए, नागालैंड को रख लीजिए, ठीक है। अब नागालैंड के ऊपर तो अरुणाचल प्रदेश ही है, ठीक है। अब इसके बाद दोस्तों असम लिखा हुआ है, तो दोस्तों असम की अगर हम बातचीत करें तो कुछ असम इसी प्रकार से है, ये इस प्रकार से। असम ऐसा राज्य है जो अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, इसी तरह पश्चिम बंगाल, <coughs> विभिन्न राज्यों के साथ, सिक्किम के साथ सीमा बनाता है। म्यांमार यहाँ पर लिखा हुआ है दोस्तों, तो म्यांमार तो हमारे देश का राज्य है नहीं, म्यांमार तो एक अपने आप में देश है। और इसके बाद त्रिपुरा लिखा हुआ दोस्तों, तो त्रिपुरा को यहाँ पर आप कर दीजिए। अब क्वेश्चन है कि मिजोरम दोस्तों की सीमा नहीं लगती है, तो मिजोरम जो है ये यहाँ पर हो गया और मणिपुर यहाँ पर हो गया। तो मिजोरम की सीमा दोस्तों किसके साथ नहीं लगेगी? मणिपुर के साथ लगेगी, त्रिपुरा के साथ लगेगी, म्यांमार के साथ लगेगी, असम के साथ लगेगी, ना तो नागालैंड के साथ लगे। नागालैंड ऑप्शन में दिया है दोस्तों, तो आप सभी लोग विकल्प ए को सही करेंगे, विकल्प ए ही इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में वह कौन सा क्षेत्र जिसकी सीमा अरुणाचल प्रदेश से नहीं लगती है? तो अरुणाचल प्रदेश की सीमा दोस्तों असम, नागालैंड, भूटान, मणिपुर। देखिए ये भी दिया हुआ है, तो इसमें भी तुरंत अगर ऐसा प्रश्न आए तुरंत इस प्रकार से डायग्राम स्केच करिए। अब यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश रखिए, यहाँ पर नागालैंड रखिए, मणिपुर रख लीजिए दोस्तों, और मिजोरम रख लीजिए, ठीक है। असम की सीमा इन चारों के साथ लगती है, सिक्किम के साथ साथ इधर पश्चिम बंगाल के साथ भी लगती है, ध्यान दीजिएगा। तो असम के लिए तो बिल्कुल निश्चिंत रहिए। अब इसमें देखिए अरुणाचल प्रदेश के साथ सीमा नहीं लगती है, तो नागालैंड दिया, भूटान दिया, मणिपुर दिया दोस्तों। तो अरुणाचल प्रदेश की सीमा भूटान के साथ तो लगेगी लगेगी, नागालैंड के साथ तो दोस्तों लग ही रही है, इसी प्रकार असम के साथ तो लग ही रही है दोस्तों, ठीक है। किसके साथ नहीं लग रही है? तो मणिपुर के साथ नहीं लग रही है, क्योंकि मणिपुर और अरुणाचल प्रदेश के बीच में नागालैंड राज्य स्थित है। तो क्वेश्चन नंबर आप देखेंगे 19वें के डी विकल्प को सभी लोग सही करेंगे। आज का लास्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य उत्तर पूर्वी राज्य की 7 बहनों का भाग नहीं है? तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, भारत के ये जो राज्य हैं, भारत के जो समान रूप से ये 7 राज्य हैं, इसमें याद रखें अरुणाचल प्रदेश हो गया, नागालैंड हो गया, इसी प्रकार मणिपुर हो गया दोस्तों, और मिजोरम हो गया, ठीक है। ये यहाँ पर त्रिपुरा हो गया, असम हो गया।
और मेघालय। ये जो 7 राज्य हैं इनको दोस्तों हम क्या कहते हैं? सेवन सिस्टर्स कहते हैं। क्या कहते हैं? सेवन सिस्टर्स कहते हैं। तो इसमें देखिए मेघालय, पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा, यहाँ कहीं पर भी पश्चिम बंगाल नहीं है, तो विकल्प बी को सभी लोग सही करेंगे। ये दोस्तों आज का सेशन रहा, उम्मीद है कि आप सभी लोगों को बहुत ही शानदार तरीके से समझ में आया होगा और इसके नेक्स्ट सेशन को लेकर दोस्तों हम आपसे मिलेंगे। ठीक है, अपना ख्याल रखिए, पढ़ते लिखते रहें MissionInstitute के साथ। जय हिंद।